एक जमाना था जब घोड़े हमारे आवागमन के सबसे प्रमुख साधन हुआ करते थे युद्ध में इनकी भूमी का तो और भी जादा एहम होती थी कई घोड़े तो अपनी वफदारी और बहादुरी की वजह से इतिहास में अमर भी हो चुके हैं जिनमें चेतक से लेकर 62 वर्ष की आयो तक जीवित रहने वाला ओल बिली को कौन नहीं जानता बदलते वक्त में अब घोड़े की भूमी का बहुत सीमित हो गई है और इनका अस्तमाल अब खेलों में या शादियों में ही सिमट कर रह गया है आज आपको राजधानी राची के घोड़ा पालकों से रूबरू कराते हैं इस रिपोर्ट के जरीए पहले तो करता था राजा महराजा की वफादारी अभी हमारी कर रहा है क्योंकि हम लोग का घर चलाता है कमाई तो यह भई है देखो हम लोग अभी घोड़ी के 11,000 रुपे बुकिन के लिए ते हैं गोड़ों का हार तयार करना भी काफी महनत वाला होता है साथ ही उनकी साफ सफाई और मालिश पर भी रोजाना कई घंटे खर्च करने पड़ते हैं शादी के सीजन में तो महनत और बढ़ जाती है उन्हें ट्रेंड किया जाता है क्योंकि शादियों में पड़ाको और तेज संगीत पर उनके बिदकने का भी खत्रा रहता है शादियों के लाबा टूरिस प्लेस पर भी होर्स राइडिंग कर कुछ गोड़ा पालक अपनी जिवी का चलाते है सेना पुलिस स्पोर्ट्स को छोड़ दे तो ये घोड़े आम लोगों के जीवन से पूरी तरह गायब हो चुके है ये उस लवन भारत के लिए कौशल के साथ अधिति की रिपोर्ट लाइक अंड शेर वीडियोस सब्स्क्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन निउस लवन भारत सच है तो दिखेगा